Manipur में कुकी और मैतेई समुदाय के बीच शुरू हुआ विवाद तिरपन दिन बाद भी शांत नहीं हुआ है। 120 से ज्यादा लोगों की जान जा चुकी है। हालात को देखते हुए सर्वदलीय बैठक भी बुलाई गई, लेकिन टकराव की खबरें लगातार तमाम जिलों से सामने आ रही हैं। इसी कड़ी में अमित शाह ने PM Modi से मुलाकात की है। तो क्या है इस मुलाकात के सियासी मायने, देखते हैं ये रिपोर्ट। Manipur में तिरपन दिन से हालात नहीं संभल रहे हैं। राज्य में टकराव को लेकर विपक्ष मोदी सरकार पर लगातार हमलावर है। विपक्ष के हमले के बीच गृहमंत्री अमित शाह ने 18 पार्टियों के साथ Manipur मुद्दे पर सर्वदलीय बैठक के अगले ही दिन राज्य के सीएम एन बीरेन सिंह गृहमंत्री अमित शाह से मिलने पहुंचे, जिसके बाद दावा किया गया कि बीरेन सिंह ने शाह से मुलाकात कर साफ कर दिया है कि अगर जरूरत हुई तो वो इस्तीफा देने को तैयार है। बैठक के बाद अधिकांश पार्टियों ने बीरेन सिंह के इस्तीफे की मांग की थी और कहा था कि जब तक बीरेन सिंह सीएम रहेंगे राज्य में शांति बहाल नहीं हो पाएगी। बैठक में बीजेपी नेता भी बीरेन सिंह का बचाव नहीं कर पा रहे थे, क्योंकि Manipur बीजेपी के कई विधायक भी हाईकमान से शिकायत कर चुके हैं कि एन बीरेन सिंह स्थिति को नियंत्रित नहीं कर पा रहे हैं। तो वहीं इस हंगामे के बीच आज PM Modi से अमित शाह ने Manipur मसले को लेकर मुलाकात की। कहा जा रहा है कि इस मुलाकात में राज्य के सीएम एन बीरेन सिंह के इस्तीफे को लेकर चर्चा की गई है, लेकिन PM Modi और अमित शाह की मुलाकात के बाद सबसे बड़ा सवाल यह है कि आखिर क्यों इतने दिन बीत जाने के बावजूद PM Modi ने Manipur की सुध नहीं ली और आखिर कब Manipur में हालात सामान्य होंगे। db live ki report.